First important editorial Afghanistan tragedy को लेकर के। प्रेजेंट टाइम में आपने न्यूज़पेपर में बहुत न्यूज़ देखी होंगी कि किस तरीके से तालिबान ने कुछ ही समय में अफगानिस्तान के बहुत सारे मेजर एरियाज़ को अपने अंडर कर लिया है। अभी कुछ ही दिनों की अगर हम बात करें तो कंधार जो सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है अफगानिस्तान की, हेरात जो थर्ड लार्जेस्ट सिटी है, इसके अलावा गजनी जैसी सिटी जो काबुल और कंधार हाईवे के ऊपर एक इंपॉर्टेंट सिटी के रूप में एस्टेब्लिश है। इससे क्या लगता है कि तालिबान जो है 1996 से 2001 के बीच में जब अफगानिस्तान की जो कंट्रोल कंप्लीट पावर तालिबान के हाथ में थी, उस टाइम को दोबारा से रीगेन करने वाला है तालिबान। अब ये मेजर प्रॉब्लम है अफगानिस्तान की पॉपुलेशन को लेकर के। जैसे ही तालिबान वहाँ पर पावर में आएगा, वो तालिबान में अभी ईद के ऊपर वहाँ के जो तालिबान के हेड हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दिया। उन्होंने बोला कि कंप्लीट इस्लाम जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो यहाँ पर लागू किए जाएंगे। देखो प्रेजेंट टाइम में जो तालिबान है वो काफ़ी सशक्त दिख रहा है। अब यूएस ने क्या किया, यूएस की भी इसमें मेजर प्रॉब्लम है। मेजर प्रॉब्लम आप ये मान सकते हो कि देखो यूएस 2001 में यहाँ पर आ गया था अफगानिस्तान में और शुरुआती दिनों में उन्होंने तालिबान को कमज़ोर करने की कोशिश की थी। कमज़ोर जब देखो लंबे समय तक उन्होंने यहाँ पर आक्रमण किया तो तालिबान काफ़ी कमज़ोर अवस्था में चला गया था। और जब कोई कमज़ोर अवस्था में रहता है ना, तब आपको एग्रीमेंट करना चाहिए था। प्रेजेंट टाइम में तो अफगानिस्तान गवर्नमेंट ने साझेदारी, सत्ता में साझेदारी भी प्रोवाइड करने की कोशिश करती है तालिबान को, लेकिन तालिबान ने मानने से इनकार कर दिया है। अरे भाई तालिबान मानेगा क्यों? क्योंकि तालिबान को लग रहा है कि सिर्फ काबुल उसके हाथ में नहीं है, थोड़े से दिनों में काबुल को भी अपने अंडर करेगा और कंप्लीट पावर अपने हाथ में ले लेगा। तो जब तालिबान कमज़ोर था उसी समय यूएसए को ये जो पीस एग्रीमेंट, जो भी एग्रीमेंट साइन करवाने थे वो उस समय एग्रीमेंट साइन करवाने चाहिए थे। प्रेजेंट टाइम में तालिबान काफ़ी पावरफुल दिख रहा है और तालिबान जो है वो एग्रीमेंट, जब भी एग्रीमेंट की बात आती है, जब भी उन्होंने एग्रीमेंट रखा उन्होंने अपनी बात क्लियर रखी। और देखो यूएसए जो अचानक से यहाँ से वापस आ रहा है ना, ये भी बात आपको पता होगी कि तालिबान ने क्लियरली बोला था कि अगर यूएसए एंड नाटो एलीज ने अपनी आर्मी को अफगानिस्तान से रिमूव नहीं किया तो हम उनके ऊपर अटैक करेंगे। अब यूएसए ने क्या किया, यूएसए ने अचानक से सडनली अपनी अपनी जो भी आर्मीज हैं उनको वहां से रिमूव करना स्टार्ट कर दिया। अब इससे क्या होता है कि अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है, अफगानिस्तान की जो आर्मी है, उसका मोरल डाउन हुआ। उनको लगा कि जब यूएसए ही तालिबान से नहीं निपट पा रहा है तो हम कहाँ से निपटेंगे। ये मेजर प्रॉब्लम हुई है। और देखो जब किसी भी किसी भी आदमी का मोरल डाउन हुआ है, आपने हिस्ट्री उठा करके आप देख लीजिए, वो वार आप निश्चित रूप से वैसे ही हार जाते हो। तो ये मेजर कारण रहा वहाँ पर ट्रेजेडी क्रिएट करने में, अफगानिस्तान में ट्रेजेडी क्रिएट करने में जो ये बिग पावर्स हैं उन्होंने भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। अब देखो इंडिया ने इंडिया ने अफगानिस्तान में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है और अगर इंडिया चाहता है कि इंडिया के लोग वहाँ पर सुरक्षित रहें, हमारी एम्बेसी वहाँ पर सुरक्षित रहे, तो डायरेक्ट हमें तालिबान से अपने जो भी लिस्ट है, जो भी कॉन्टैक्ट है वो बना बढ़ाने होंगे। डायरेक्ट बात करनी होगी तालिबान को लेकर के, क्योंकि तालिबान वहाँ पर पावर में आने वाला है, ये क्लियर बात है।
और तालिबान अगर पावर में आता है और तालिबान के साथ में हमने रेगुलर क्लियर बात नहीं की तो हो सकता है कि इंडिया का जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको भी नुकसान पहुंचे। तो ये अफगानिस्तान एक ट्रेजेडी के रूप में जिस आर्टिकल को इस तरीके से जो पब्लिश किया गया है वो सही है। अफगानिस्तान रियल बात अगर करें तो रियल में एक ट्रेजेडी को ही तो फेस कर रहा है ना। कंप्लीट वर्ल्ड वहाँ आ रहा है, पहले यूएसएसआर आता है, फिर यूएसए आता है। वेपन्स जो हैं अपनी इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए इस एरिया को ख़राब किया जाता है, पहले दूसरे के हिसाब से इसको इनडायरेक्टली यहाँ पर वेपन्स प्रोवाइड किया जाते हैं, टेररिज्म को बढ़ावा दिया जाता है, और जब वही टेररिज्म खुद को नुकसान पहुँचाता है तो फिर उस टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए फिर वॉर होता है। ये ट्रेजेडी तो है। वहाँ की जो पॉपुलेशन है उनकी क्या गलती है, उनकी क्या मिस्टेक है, उनके जो राइट्स हैं वो तो सेव होने चाहिए ना। आप यूएन में जाकर के बात करते हो, बड़ी बड़ी बात करते हो। कल भी हमने अपने इंडियन पार्लियामेंट के बारे में एक बात डिस्कस की थी कि जब तक जो ऑर्गेनाइजेशन जिस ऑब्जेक्टिव के लिए उसको बनाया गया है उस ऑब्जेक्टिव को अगर सर्व नहीं किया जा रहा है तो उस ऑर्गेनाइजेशन का कोई मतलब नहीं है। मीटिंग करना और उस मीटिंग में बैठ कर के बड़ी बात करना, लेकिन उसको रियली रियलिटी में अगर इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है तो सब कुछ गलत हो रहा है। अगर आप सिक्योरिटी की, पीस की बात करते हो, भले ही आप कितने कॉन्स्टिट्यूशन में पीस की बात कर लो, वर्ल्ड पीस की बात कर लो कि हम तो सब कुछ इक्वलिटी में मेंटेन करते हैं, सबका भला सोचते हैं, सबके लिए अच्छा करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको आज भी अपने जो राइट्स हैं उनको वायलेशन को फेस करना पड़ता है। नेक्स्ट आर्टिकल, अभी इंडिया ने इंडिया को यूएनएससी की प्रेसिडेंटशिप ली हुई है वन मंथ के लिए, और हमारे पीएम ने मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर के प्रेसिडेंस किया और इसकी एक ओपन डिबेट उन्होंने लॉन्च की। ये जो ओपन डिबेट थी इसकी थीम थी enhancing maritime security a case for international cooperation. हमारे पीएम ने इसमें बहुत सारी बात बोली। उन्होंने बोला कि जो, जो सीज हैं, जो ओशियंस हैं, वो इस अर्थ के, इस प्लेनेट के फ्यूचर के लिए लाइफलाइन है। तो सभी ह्यूमन काइंड को, सभी ह्यूमन काइंड के लिए एक कॉमन हेरिटेज है ओशन, और सभी को मिलकर के इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। कंटेम्प्रेरी टाइम में जो भी चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं उनको डील करने के लिए हमें एक कॉमन फ्रेमवर्क बनाना होगा, और उसमें जो भी मैरीटाइम डिस्प्यूट्स हैं, जो भी नेचुरल डिजास्टर्स हैं, वो भी इनमें शामिल करनी होगी। अब ये बातें क्या बताती हैं? ये बातें बताती हैं कि इंडिया का हमेशा से इंडिया का कल्चर, हिस्ट्री और ज्योग्राफी जो फार साइटेड विजन रहा है ओशियंस के लिए, वो सारी बातें इसमें क्लियर होती है। मतलब इंडिया का प्रेजेंट टाइम में ओशन को, ओशन को लेकर के नेविगेशन का जो हिस्ट्री रहा वो काफ़ी प्राचीन टाइम से है, मतलब बहुत एंशियंट टाइम से हमारे सी रूट रिलेशन से अदर कंट्रीज के साथ में। अब यहाँ पर मैरीटाइम हमारी क्या-क्या ट्रेडिशन रही उसके बारे में बताया गया है।
इंडिया की जो कोस्ट लाइन है वो काफ़ी बड़ी है, आपको पता है 7500 किलोमीटर, मतलब 7500 किलोमीटर लगभग। और इसके अलावा जो इंडिया के आसपास जो इंडियन ओशन है वहाँ पर छोटे-छोटे आइलैंड चेन भी हैं, जैसे लक्षद्वीप की आप बात कर लीजिए, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की बात कर लीजिए। अब इसमें क्या होता है कि इंडिया का, इंडिया का जो भी सराउंडिंग सीज है उनके थ्रू इंडिया ने हमेशा से सी रूट को फेस करके अपने रिलेशन मेंटेन किए हैं। जैसे 1500 सेंचुरी की अगर हम बात करें तो इंडिया में एंशिएंट मैरीटाइम ट्रेडिशन रह चुकी है। वास्को डी गामा हमारे इंडिया में आता है जंजीबार पोर्ट से, और गुजराती सीमैन उनको इंडिया में आने के लिए मतलब रास्ता दिखाता है। अब ये जंजीबार कहाँ है? अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में तंजानिया एक कंट्री है और उसकी कैपिटल है जंजीबार। ओके, तो वहां पर, वहां से हमारे इंडिया का जो वेस्ट कोस्ट है वहां पर वास्को डी गामा आता है। इससे पहले की भी अगर हम बात करें तो इंडिया में जो एंशिएंट मैरिनर्स हैं, मतलब ओल्ड वर्ल्ड में भी इंडिया के सी टाइम ट्रेडिंग रूट हुआ करते थे। अगर हम संस्कृत से बात करें तो संस्कृत का जो वर्ड है, जो वर्ड नेविगेशन है, वो संस्कृत के वर्ड नवगात से ही डिराइव्ड किया गया है। अब जो मिस्टर मोदी हैं उन्होंने पांच प्रिंसिपल को इनिशिएट करने की बात की। उन्होंने बोला कि फ्री एंड ओपन ट्रेड जो है वो इंडिया के सिविलाइजेशन इथोस में ही रहा है। उनके जो वर्ड्स हैं वो इंडिया के मैरीटाइम ट्रेड जो 4500 साल पहले मेसोपोटामिया के साथ थे उनको याद दिलाते हैं। लोथल एक इंडस वैली सिविलाइजेशन के सामने समय में एक की मैरीटाइम सेंटर हुआ करता था। प्राइम मिनिस्टर का जो होम स्टेट है गुजरात, वहां पर भी इंडिया के बहुत ओल्डेस्ट मैरीटाइम हिस्ट्रीज रही हैं, कच्छ और काठियावाड़। इसके अलावा मालाबार जो कोस्ट है उन्होंने अफ्रीका के साथ में एंशिएंट लिंक्स को एंजॉयड किया है। 1760 से 1778 के बीच में कच्छ में राजा हुआ करते थे राव गोदी जी। वो जो राव गोदी जी थे उनके समय में एक शिप बनाई जाती है इंडिजिनसली और इस शिप को इंग्लैंड तक ले जाया जाता है। ये चीज़ें क्या दिखाती है? ये चीज़ें दिखाती हैं कि हमारे रिलेशन, देखो सी ट्रेड को हमने हमेशा से अप्रिसिएट किया है। प्रेजेंट टाइम में भी हम सिर्फ मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात नहीं कर रहे हैं, हमारे तो रिलेशन बहुत पुराने से हैं। ओके, बुद्धिज्म और हिंदुइज्म की अगर हम बात करें तो साउथ ईस्ट एशिया में मैरीटाइम रूट के थ्रू ही ये फैले हैं और इसके अलावा जो इस्लाम है वो भी इंडिया से साउथ ईस्ट एशिया में मैरीटाइम रूट के थ्रू ही फैला है। मिस्टर मोदी ने ये बोला कि सागर को, सीज को, ओशियंस को प्रिजर्व करने के लिए 2015 में ही हमने एक इनिशिएटिव लेकर के आ गए थे, Sagar security and growth for all in the region. उन्होंने बोला कि हम चाहते हैं कि एक ऐसी इंटरनेशनल कम्युनिटी हो जहां पर कोऑपरेशन हो, इंक्लूसिव फ्रेमवर्क हो मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए। इसके अलावा ऐसी ऐसी ये जो सिक्योरिटी डेवलप की जाए ना, इसका मेन कारण हो कि ट्रेड और कॉमर्स हो, उसमें कोई भी बाधाएं ना आए। 90% जो ग्लोबल ट्रेड होता है वो हाई सीज में होता है। हाई सीज वो सीज जिनके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है। सिंपल रीजन की अगर हम बात करें तो ट्रांसपोर्ट का सबसे इफेक्टिव मोड होता है सी रूट। मतलब अगर आप रोड से जाओगे, रेलवे से जाओगे, इसके अलावा आप अगर जो एयर रूट है उसको फॉलो करोगे तो सबसे कम खर्चा आता है। हमने अभी इंडियन एक्सप्रेस जो हम न्यूज़ एनालिसिस करते हैं उसमें भी हमने डिस्कस किया था, एक्सप्लेन्ड पेज पर स्पेशल आया था कि अभी नेविगेशन को, इनलैंड वाटरवे नेविगेशन को लेकर के हमारी पार्लियामेंट में एक बिल पास हुआ, तो उसमें हमने कंपैरिजन देखा था अदर अदर रूट का। अब यहाँ पर बताया गया है कि सी लेन जो है कम्युनिकेशन में अगर डिस्ट्रप्शन होता है तो ग्लोबल लेवल्स पर उसमें कुछ बाधाएं आती हैं। जैसे कि अभी स्वेज कैनाल का आपने देखा होगा कि उसमें ब्लेक ब्लॉकेज हुआ जिसकी वजह से करोड़ों का नुकसान हो गया था। 1956 में जब इजिप्ट ने इस वाटरवे को नेशनलाइज्ड किया था तो बहुत सारी जो ग्रेट पावर्स है ना, उन्होंने इसका इनिशिएटिव, इसको अच्छे से मतलब स्वीकार किया था, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था ना, ठीक है। तो ये जो चेक पॉइंट्स है ना, चौक पॉइंट्स, जैसे कि मलक्का स्ट्रेट हो गई, बाब अल मंडब हो गई, स्वेज कैनाल हो गई, इन सबको आपको ओपन रखना होगा। मतलब यहाँ पर कोई भी बाधा नहीं होनी चाहिए, तभी जाकर के इंडो पैसिफिक वाला जो रीजन है वो open and free and fair हो पाएगा। ओके, तो देखो जो एक वर्ड है मारे लिब्रम, ये है ओपन सीज की बात करता है, और प्रेजेंट टाइम में देखो मारे क्लेजम, ये है क्लोज सी की बात करता है। साउथ चाइना जो सी है वहां पर आप देख रहे होगे कि वहां पर क्लोज सी, चाइना हमेशा क्लेम करता रहता है ये तो मेरा एरिया है, यहाँ मत आओ। और अगर हम बात करें तो देखो क्रिटिकल सप्लाई चेन जो है वो डिपेंड करती है ओपन सीज के ऊपर, और अगर आप ओपन सी रखोगे तो ट्रेड एंड कॉमर्स जो है वो बिल्कुल प्रोस्पेरिटी के साथ में फैलेगा। अब इस आर्टिकल में नेक्स्ट ये भी बताया गया कि इंडिया ने डिस्प्यूट सेटलमेंट के लिए कब क्या क्या काम किया। प्राइम मिनिस्टर ने ये बोला कि इंडिया ने हमेशा इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग मैरीटाइम डिस्प्यूट को सोल्व किया है। 2014 में इंडिया और बांग्लादेश के बीच में मैरीटाइम डिस्प्यूट चल रहा था और जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने जो फैसला दिया उसको इंडिया ने माना, हालांकि वो फैसला इंडिया के अगेंस्ट था फिर भी इंडिया ने माना। 2016 में साउथ चाइना सी को लेकर के चाइना और फिलीपींस के बीच में आर्बिट्रेशन होता है, प्रॉब्लम होती है, permanent court of arbitration Philippines के पक्ष में फैसला सुनाता है और चाइना उसको मानने से इनकार कर देता है। ये चीज़ें पता है क्या दिखाती हैं? ये चीज़ें ये दिखाती हैं कि इंडिया ने हमेशा हमेशा मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस आए उनको इंडिया ने माना। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये भी बोला कि नेचुरल डिजास्टर और मैरीटाइम थ्रेट्स, नेचुरल डिजास्टर मतलब साइक्लोन आ गई, सुनामी आ गई, मैरीटाइम थ्रेट्स मतलब जैसे पायरेसी, ये जो प्रॉब्लम है ये समय के साथ में एक्सपोनेंशियली बढ़ रही है। तो इनको मिलकर के जैसे जो नेचुरल डिजास्टर है उनको लेकर भी हम वर्क करेंगे, जिसमें साइक्लोन, सुनामी, मैरीटाइम पोल्यूशन, ठीक है, और अगर मैरीटाइम थ्रेट्स हैं तो उसके लिए भी इंडिया अच्छे से वर्क करेगा। इंडिया की बात करें तो इंडिया ने हमेशा फर्स्ट रेस्पॉन्डर का काम किया है। जैसे कि 2004 में जब सुनामी आई तो इंडिया ने इस चीज़ को, प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश की। अगस्त 2020 की बात है, मॉरिशस को कुछ रिलीफ मटेरियल चाहिए था। इंडियन एयरफोर्स ने 30 टन रिलीफ मटेरियल वहां पर प्रोवाइड करवाया। इंडियन कोस्ट गार्ड ने हमेशा कोशिश की है कि एनवायरमेंटल हैजार्ड्स और पायरेसी को रोकने के लिए वर्क किया जाए। प्रेजेंट टाइम में director general of Indian coast guard को एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना दिया गया है regional cooperation agreement on combating piracy and armed robbery against ships in Asia. ठीक है, ये सेंटर है सिंगापुर में और इसका हेड बना दिया गया है हमारे यहाँ के इंडियन कोस्ट गार्ड के जो डायरेक्टर जनरल है, 5 अगस्त को उसके इलेक्शन हुए थे। ये बात क्या दिखाती है कि इंडिया ने हमेशा मेजर कंट्रीब्यूशन दिखाया है और उसी का नतीजा ये निकला है। इंडिया ने वाइट शिपिंग एग्रीमेंट भी करे हैं कई कंट्रीज़ के साथ में। वाइट शिपिंग एग्रीमेंट मतलब जो कॉमर्शियल जो शिप्स होते हैं उनके लिए एग्रीमेंट किया है। इंडियन नेवी का एक स्पेशल सेंटर खोला गया है गुरुग्राम हरियाणा में कि information fusion centre Indian Ocean region. इस सेंटर के ऊपर मतलब कोई भी जो कंट्रीज़ हैं वो अपनी इंफॉर्मेशन को आपस में शेयर कर सकती हैं। ये जो वाइड शिपिंग एग्रीमेंट होता है ना, इसमें भी इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाता है। ठीक है, और यहाँ पर इस सेंटर पे US, Japan, France, Australia, UK इनके ऑफिसर्स भी रहते हैं। इंडियन नेवी रेगुलर कोशिश करती है कि अदर कंट्रीज़ के साथ में फ्रेंडली रिलेशन बनाई जा सके। इन्वायरमेंटल कंसर्न की बात करें, देखो प्रेजेंट टाइम में मैरीटाइम सिक्योरिटी बड़ी बात नहीं है, इन्वायरमेंट का मैरीटाइम एनवायरमेंटल काफ़ी डिग्रेड हो रहा है, वहाँ के जो एनिमल्स हैं उनको काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है, प्लास्टिक पोल्यूशन काफ़ी बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखो प्रेजेंट टाइम में चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है वो भी एक मेजर कंसर्न कर रहा है। इंडिया हमेशा से प्रोजेक्ट के एग्जीक्यूशन को लेकर के ट्रांसपेरेंसी और ओपननेस के लिए खड़ा होता है। इंडिया ने हमेशा लोकल प्रायोरिटीज़ को आधार माना है। यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया ये हमेशा कोशिश करते हैं ब्लू डॉट नेटवर्क मतलब ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर के स्टैंडर्ड की अगर बात आए तो उसको प्रमोटिंग करने के लिए ये कंट्रीज काम कर रहे हैं। मतलब आप बी आर आई का अल्टरनेट ढूंढ सकते हो यहाँ के ऊपर। तो लास्ट में हमारे जो पीएम हैं उन्होंने ये बोला कि जो भी जो भी फ्रेमवर्क बनाया जाए उसमें U N C L O S, United Nation Security Council for the month of August India को जो लीडरशिप मिली है उसमें मैरीटाइम सिक्योरिटी को जो हमने बात की और जो U N C L O S जो लॉ है उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट करने की आवश्यकता है। जो भी फ्रेमवर्क बनाई जाए वो इसके अकॉर्डिंग बनाई जाए। सीज को हमें प्रोटेक्ट करना है हर एरिया से, मैन मेड थ्रेड हो उससे भी, और जो ह्यूमन जो मैन मेड थ्रेट हो उनसे भी, और जो नेचुरल थ्रेट हो उनसे भी। इन सारी प्रॉब्लम्स को सोल्व करने के लिए अगर हम कोऑपरेशन करेंगे अदर कंट्रीज़ के साथ में तो इसके बेटर रिजल्ट निकल करके आएंगे। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। ओके।